ए उपर मता जईए यो तो सेरो आख कि यह यह हमारी कलोनी का बाहर का जो रिंग रोड है बाहर थोड़ा सा गया कि यह पस स्टेंड भी है यह लोकल पस स्टेंड है यहीं बसे रुकती है पेड की नीचे है इसे पीड के पास ही इस्टेंड है ऐसे लोकल स्टेंड ही बनाए कोई मतलब ऐसा वरिजिनल स्टेंड नहीं है प्रोपर बनाये गया हो इदर से आती हुए बसे वहां आगे रुकती है इदर से आएगे तो स्टेंड की नीचे रुख जाएगे जहां वह खड़े हैं बाइस साब एक यह बाइक जहां से मुड़ा इसके ठीक सामने कितना जाम लग जाता है एक सेकंड नहीं लगता देख रहे हैं एक बस आगे रुका तो पूरा रोड जाम ऐसा रिंग रोड है यह आपकर सामने दोस्तों देगे अब यहां का एरिया ऐसे ही एरिया क्या है मतलब थोड़ा दिहात टाइप में है यह वैसे तो यह गाउं ही था लेकिन धिरे-धिरे जैसे सेरी करण होता गया तो फिर यहां पर थोड़ा डपलप्मेंट भी होना चालू हो गया यह रूड तो और उसका बीड़ जादा लग जाती है कभी-कभी खाली पड़ा होता है रोड़ पूरा और साम को होता जादा भीड़े यहां पर आप मेरे सामने देखिए यह सामने जो भी है इदर अभी कुछ नहीं है इदर समय लो बाग बगई चाहिए सारा उस तरप को सामने तो बस ऐ देख सकते हैं इदर कसीने से अभी जादा दुकाने नहीं है इस रोड़ के किनारे आगे एक होस्पीटल है तो बस यह है वैसे सवारियों की कोई दिक्कत नहीं होती है सवारी मिलती ही रहती है अब वो देखिए भाई साब वो खड़े हैं जो यह जा रहे हैं उपर कि यह यह रास्ता डोड़ते हैं इदर से उदर आने जाने का या कोई फल वगएरा पीड़ पर लगा होगा तो उसके तोड़ने के चक्कर में यह देखिए हैं ठीक है जो फल पर उठे खाना भी चाहिए नहीं तो वैसे बिकार हो जाएगा पड़ा हुगा और यह देखिए बुल्डोजर बाबा भी आगए यहीं पर आपको हर चीजे नजर आजाएगा अगर आप रोट पर थोड़ी दिर खड़ा होगे तो ऐसा नहीं कि यहां पर कोई सवारी का साधन नहीं है ऐसा कुछ नहीं है बीड़ बाड़ पूरी हो जाती है कि देखिए हैं कि तो यहां पर लोग आते जाते भी रहते हैं कि अनुने में से भी कि दिक्कत है मोबाइल के अंदर कि सही अवाज भी नहीं आ पा रही है और इसके जो क्वालिटी है केमरे की वह भी बिगड़ गई है कि मैं रिंग रोट पे खड़ा हूं जो यहां कहीं है रिंग रोट ही है तो रात को इंट ढूंड रहा था इसको मैं मेरे आनिक बादी गायव हो गया अब यह आ गया स्टुबे शेरू ओ शेरू अब वो नहीं बोलेगा जल्दी नहीं तो लप-लपा के आ जाता है अभी नीद आ रहे है यह सेरू को अब बहुत ते जल्दी वीडियो बन वाएगा यह देखो बैठके वीडियो बन वार रहा है दोस्तों इसको पते मैं वीडियो बना रहा हूं कि शेरू कि पूशिला हां हिलाता रहे वावावावावावावाव समझदार है कहा गया था रात को तु अब उपर मता जाईयो अब शेरू कि अब करियो जूठा करता रहेगा अब शेरू जूठा मत करियो और इसको पता है रोटी कहा मिलेगी वहीं जाके मिलेगी रोटी यह देखो यह यहां के त्यार है भाई अब इस तरप यह चाय में बैठेगा यह कि अधर थोड़ा ठंड़क मिलती है गमले पाउदे से दूसरा साथ ही इसको वहा है यह यह वहां रोटी नहीं मिलेगी तिरे को जहां पर कट्वारा रख़ा है अब और यह यह यहां आकर बैठेगे देखों दोस्त अच्छाय आए बिलकुल यहां पर यहां के एक तरफ बैठ जाएगा बिलकुल एस लगता है कितना सीथ है तो सिधा ही लेकर कभी कभी टीड़ा हो जाता है नराज हो जाता है जल्दी ये शेरू है और तु क्या कर रही है बेटा ए चोटी बच्ची जाड़ू लगा रही थी अभी खेल खेल में मंदिर से आया था मैं अपना प्रसाथ निकाल लूँ यह देखिए आज सनिवार है आज काली माता के मंदिर गया था अब दोस्तों इसको खाना भी दे दिया है यह सुवे का हो गया फिर जब मैं रात को आँगा ना तो मुझे इसको खिला के अंदर जाना पड़ता है नहीं त कराज बहुत जल्दी हो जाता है अब इसको टोरे में पानी डाल दिया जाएगा इसके लिए चाहे गली कही सई दोस्तों लेकिन मानते ही अपना मानते हैं हमें तो हमें इनको मानना पड़ेगा और ऐसा नहीं कि गली का है तो ख्याल नहीं रखता क्योंकि हमारी इर्दिगि कि इसलन टाइप करना दोस्तों यहीं पैर फिसल जाता है उसके पड़ा पत्थर पे और पैर फिसल के वह गया पत्थर कि यह हो गया खराब स्टी का यह देखे यह बदल रहा हूं इसका बैल्टिंग करा रहा हूं कर दोस्तों इसलिए इसको बैल्डिंग करवार हूं यहां पर इसका आगे का जो लगा होता है यह देखिए यहां पर यह बैल्डिंग मेकैनिक की सारी दुकान है यहां पर कि इस इसे आग गरी बेल्डिंग कर दो अपनी हैं